हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 1 की वर्कशीट नंबर 109, जो 12 नवंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों Mathematics. सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे, यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपना सेक्शन ए, बी या सी जो भी सेक्शन है वो लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए इस वर्कशीट को हम स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है आज का हमारा बाल दिवस। परमीत के शिक्षक ने बताया कि 14 नवंबर को बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन चाचा नेहरू जी का जन्मदिन होता है और वे बच्चों को बहुत प्यार करते थे। परमीत ने बाल दिवस मनाने के लिए अपने घर को गुब्बारों से सजाने की योजना बनाई। तो बच्चों, हर साल 14 नवंबर को बाल दिवस मनाया जाता है और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 14 नवंबर को हमारे पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का जन्मदिन होता है और पंडित जवाहरलाल नेहरू को चाचा नेहरू भी कहते हैं, क्योंकि नेहरू जी बच्चों से बहुत प्यार करते थे। परिवार के सभी सदस्यों ने गुब्बारे फुलाकर रख दिए, मगर उनमें से कुछ गुब्बारे फट गए। अब देखो, परमीत ने सोचा कि हम क्यों ना बाल दिवस के अवसर पर अपने घर को गुब्बारे से सजाते हैं और इसलिए उन्होंने गुब्बारे को फुला के रख दिया, पर कुछ गुब्बारे उनमें से फूट गए। तो चलिए पता लगाते हैं कि किसने कितने गुब्बारे फुलाए, कितने फट गए और फटने के बाद कितने गुब्बारे बचे। तो यहाँ पे देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। तो परमीत ने 8 गुब्बारे फुलाए, जिसमें से 1, 2, 3 फटे हुए गुब्बारे कितने हैं? 3। तो बचे हुए गुब्बारे कितने हैं? 1, 2, 3, 4, 5। तो 5 गुब्बारे यहाँ पे बच गए हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो मम्मी है परमीत की, उन्होंने कितने गुब्बारे फुलाए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। तो मम्मी ने फुलाए 10 गुब्बारे और इसमें से फटे कितने हैं? 1, 2, 2 गुब्बारे फट गए। तो बचे हुए गुब्बारे कितने हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। तो 8 गुब्बारे यहाँ पे बच गए हैं, ठीक है बच्चों।
अब हम देखते हैं कि परमीत के पापा जी ने कितने गुब्बारे फुलाए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो पापा जी ने फुलाए नौ गुब्बारे। इसमें से फटे कितने हैं? एक, दो, तीन, चार। चार गुब्बारे फट गए। तो बचे हुए फूले हुए गुब्बारे कितने बचे हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो पांच गुब्बारे यहाँ पे बच गए हैं। ठीक है बच्चों, अब आगे देखते हैं हम दीदी ने कितने गुब्बारे यहाँ पे फुलाए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। दीदी ने सात गुब्बारे फुलाए थे। इसमें से फट कितने गए हैं? एक, दो, तीन, चार। चार गुब्बारे फट गए हैं। तो फूले हुए गुब्बारे कितने बचे हैं? एक, दो, तीन। तो यहाँ पे हम लिखेंगे तीन। ठीक है बच्चों, आइए आज हम संख्या पाँच से पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की तस्वीर बनाना सीखते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक संख्या बनाएंगे और वो कौन सी संख्या है? संख्या है पाँच। तो इस तरीके से जैसे इन्होंने चित्र में बनाया है, आप भी ऐसे एक संख्या पाँच बनाएंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, ये बनाने के बाद यहाँ से आप एक लाइन बनाएंगे, फिर इसके पहले एक और लाइन बनाएंगे और फिर यहाँ पे ऐसे सी बना देंगे। ठीक है, थोड़ा आपको छोटा बनाना पड़ेगा, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं हम। ठीक है, तो यहाँ पे हम पहले दो लाइन खींचेंगे, एक, दो, और फिर यहाँ पे छोटा सा सी बनाएंगे। ये इनका कान बन गया। और इसके बाद क्या करेंगे, इनको आपस में मिला देंगे। ठीक है, यहाँ से अब हमें क्या करना है, आगे इस टोपी को मिला देंगे यहाँ पे, और फिर अब हम बनाएंगे इनकी आंखें। ठीक है, ये दोनों आंखें आप यहाँ पे बनाएंगे और आईब्रोज भी बनाएंगे। उसके बाद आप इनकी नाक बनाएंगे यहाँ पे और नाक के नीचे मुंह भी बना देंगे। ठीक है, और उसके बाद इनकी गर्दन बनाएंगे आप नीचे, गला कुछ ऐसे, और उसके बाद आप इनकी बाजू साइड साइड में बना देंगे और इस तरीके से, और टोपी में भी कुछ निशान बना देंगे और इस तरीके से हमारे चाचा नेहरू जी की तस्वीर बन जाएगी। ठीक है बच्चों, अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि चाचा नेहरू के बारे में बच्चों से बातचीत कीजिए और उनसे जुड़ा कोई किस्सा या कहानी भी सुनाइए। तो ये थी आज की हमारी वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी होगी। और बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.